दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि एक ऐसे indicator के बारे में जो कि मोस्ट जो technical indicator होते हैं उन सब में मैक्सिमम बहुत ज़्यादा प्रॉफिट काउंट कराता है और उसके थ्रू आप लोग ट्रेंड आइडेंटिफाई कर सकते हो। आज की वीडियो का मेन टॉपिक है कि कैसे हम लोग ट्रेंड आइडेंटिफाई कर सकते हैं अगर हम ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना चाहते, बहुत सिंपल तरीके से काम करना चाहते हैं तो भी। आप में से मैक्सिमम क्लाइंट ऐसे होते हैं जो कि एल्गो trading यूज़ करना प्रेफर करते हैं, तो एल्गो ट्रेडर्स के लिए technical indicators पे काम करना बहुत ज़्यादा ईजी हो जाता है अगर उसको पता है कि वो किस एक indicator पे टिक कर काम करना चाहता है। मार्केट में पैसा ना कमाने का एक बहुत बड़ा कारण ये भी होता है, आप खुद से पूछिएगा और नीचे कमेंट करके बताइएगा कि क्या ये प्रॉब्लम आपके साथ भी है, क्या आपने किसी एक indicator के ऊपर एक महीने से ज़्यादा प्रैक्टिस की है? आंसर आने वाला है ना में, because बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि ये चीज़ समझ नहीं पाते, उनको लगता है कि डिफरेंट डिफरेंट डे पर डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रैटेजी यूज़ करनी चाहिए। बट आपको मैं एक्सप्लेन करता हूँ केवल एक छोटा सा indicator जो कि आपको फ्री ऑफ कॉस्ट कहीं पर भी मिल जाएगा और आपको यूज़ कर सकते हो फॉर लॉन्ग टर्म पर्पज़। आपको बताना चाहूँगा इसका नाम है 200 डेज मूविंग एवरेज और 200 डेज मूविंग एवरेज को यूज़ करने का तरीका ना बहुत ही सिंपल सा काउंट होता है, इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है। बट I don't know कि सिंपल चीज़ें लोगों को पसंद क्यों नहीं आती। सो ध्यान से समझिए, इसमें काम करने का तरीका बहुत ही सिंपल है। आपको वन डे का टाइम फ्रेम चूज़ करना है टू आइडेंटिफाई जो बेसिक ट्रेंड है उसके बारे में। जैसे ही 200 डेज के ऊपर कैंडल बनती है then आपको वहाँ पे बाय पोजीशन पर काम करना है नॉर्मली। और बाय पोजीशन पे काम किसमें करेंगे आप, 5 मिनट के टाइम फ्रेम पर using different different indicators. Like आप वी वैप यूज़ कर सकते हो, आप डिफरेंट डिफरेंट indicators की वैल्यूज़ को चूज करते हुए like super trend buy side पर काम कर सकते हो। अगर आप बिल्कुल नए हो then मैं ये बात आपके लिए कहता हूँ, अदरवाइज आप डिफरेंट डिफरेंट strategies भी इंप्लीमेंट कर सकते हो, लाइक ऑप्शन सेलिंग या फिर ऑप्शन बाइंग strategies को फॉलो कर सकते हो। यहाँ पे 200 डेज की वैल्यू क्यों इंपॉर्टेंट हो जाती है ये समझो। 200 डेज को जो बड़े ट्रेडर होते हैं as an support and resistance count करते हैं। आप कहेंगे यार एक ही चीज सपोर्ट और रेजिस्टेंस कैसे बन सकती है? ध्यान रखो जब 200 डेज के ऊपर कैंडल बनती है then उसके लिए जो 200 डेज मूविंग एवरेज होगा वो सपोर्ट जोन काउंट होता है। अगर वो उस सपोर्ट जोन को ब्रेक करके कैंडल नीचे बनती है then आपको बाय साइड पर ट्रेड बंद करनी है और सेल साइड की ट्रेड को कंटिन्यू कर देना है। सिंपल चीजें। और ध्यान रखो ये जो सिंपल मैं बता रहा हूँ ना कि ट्रेंड कंटिन्यू कर देना है, ट्रेंड का मतलब ये है या तो आप स्विंग ट्रेड कर सकते हो कि भाई मुझे दिखाई दिया 200 डेज के नीचे कैंडल बन चुकी है और अब मैं यहाँ पे सेल साइड पर काम करना चाहता हूँ, then definitely आप क्या करोगे, आप पुट को बाय करके चल सकते हो। अगर आपको लगता है कि 200 डेज के ऊपर कैंडल बनी है then आप कॉल को बाय करके चल सकते हो। क्लियर? अगर आप जानते हो कि ट्रेंड क्या है then आप इंट्राडे में जो पोजीशन बनेंगी उनमें बाय साइड पर बहुत इजीली ट्रेड लेकर पैसा अर्न कर सकते हो। प्लस उसके साथ में एक इंपॉर्टेंट चीज़ और ध्यान रखो, आप यहाँ पे एक और indicator, इसका नाम है एमएसीडी, उस indicator को भी यहाँ पे यूज में ले सकते हो। जैसे ही एमएसीडी ग्रीन सिग्नल से रेड सिग्नल में कंटिन्यू होता है then आपको यहाँ पे पूरा क्लियर इंडिकेशन मिल जाएगा कि जैसे ही 200 के नीचे है प्लस एमएसीडी ग्रीन से रेड हो चुका है then आप डेफिनेटली वहाँ पे शॉर्ट साइड पोजीशंस के अंदर काम कर सकते हो और वहाँ पे आपके जीतने की प्रोबेबिलिटी जो है वो 80% प्लस हो जाती है because आपने ट्रेंड के साथ काम किया है।
अगर ट्रेंड में कोई प्रॉब्लम भी आती है देन आप उसको मैनेज कर पाएंगे, क्योंकि आपके पास में आपका पूरा सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस लेवल आपके सामने दिखाई दे रहा है। आप यहाँ पे नोटिस करोगे अगर कोई यहाँ पर एंट्री करता है, लाइक बाय साइड पर एंट्री की, तो वो बाय साइड पर ही काम करता चलेगा, बिकॉज यहाँ पे अभी सपोर्ट जोन काफ़ी ज़्यादा नीचे है। सेम चीज़ जब वो उसके नीचे बन जाता है 200 डेज के नीचे कैंडल, देन 200 डेज मूविंग एवरेज को हम एज एन रेजिस्टेंस काउंट कर सकते हैं और बहुत इजीली प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं। और यही चीज़ आप अगर चाहें तो करेंसी मार्केट पे भी इंप्लीमेंट कर सकते हैं। आप यहाँ पे नोटिस करेंगे अगर आप 200 डेज के ऊपर यहाँ पर लाइक बाय साइड पर पोजीशन क्रिएट करते हैं वन डे चार्ट को यूज़ करते हुए, देन डेफिनेटली आपको प्रॉफिट होने के चांसेस बहुत हाई हो सकते हैं, ध्यान रखो। और यहाँ पे आप कहेंगे यार हम तो इंट्राडे करते हैं, तो इंट्राडे वालों के लिए तो और भी ज़्यादा पॉजिटिव है। कैसे? आपको पता लग गया कि 200 डेज के ऊपर है, अप ट्रेंड कंटिन्यू है, और अगर मैं बाय साइड पर ट्रेड लेता हूँ तो आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों मुझे प्रॉफिट हो ही जाएगा। देन आप डेफिनेटली बाय साइड पर बिना डरे ट्रेड ले सकते हो विद यूजिंग टेन लॉट, जिसमें कि 20,000 की इन्वेस्टमेंट लगती है केवल और केवल। और अगर कोई लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करना प्रेफर करता है, किसी इंसान को लगता है कि मेरे पास पैसा है बट समय नहीं है, मैं ट्रेड नहीं कर सकता, देन आप इस पर्टिकुलर स्ट्रैटेजी को ऑटोमेशन के ऊपर छोड़ सकते हो। इसी चीज़ के ऊपर लाइक अगर मैं बात करूं, हम लोग क्या करते हैं M T four, M T five पे जब काम करते हैं तो कुछ ऐसे पेयर्स होते हैं लाइक यूरो यू एस डी, तो आप यहाँ पे नोटिस करोगे केवल सिंपल ट्रेड 200 डेज के नीचे एंट्री की, एंट्री करने के बाद में ट्रेड चलने दो। फोरेक्स मार्केट में जो ट्रेड होती है वो एक एक दो दो साल तक चलती है, बट इंडियन मार्केट में अगर आप यूएसडी आईएनआर में ट्रेड करते हो तो एक साल आगे तक की ट्रेड कंटिन्यू चला सकते हो। अब बात आती है, आप यहाँ पे नोटिस करोगे कितना बड़ा प्रॉफिट आपको काउंट होता है। आप कहेंगे यार इतनी लंबे लंबे समय तक मैं कैसे बैठूंगा। मैं आपको बोलना चाहूँगा अगर आपको ट्रेंड आइडेंटिफाई हो गया देन आप 5 मिनट के ऊपर ऑटोमेशन छोड़ सकते हो लगाकर, या फिर खुद ब खुद एक simple indicator like moving average को ही यूज़ करते हुए आप अगेन वहाँ पे एंट्री एग्जिट करते हुए day by day profit earn कर सकते हो। बिकॉज आपको पता है कि ओवरऑल ट्रेंड सेल साइड है, देन आपको सेल साइड पे ट्रेड करनी है और बाय साइड जैसे ही सिग्नल आता है आपको ट्रेड क्लोज कर देनी है। एक सिंपल सी चीज़ से भी आप बहुत तमीज़ से गांधी जी कमा सकते हो। यहाँ पे कोई रॉकेट साइंस यूज नहीं हो रहा है, आप ध्यान से समझो। मैंने ऐसे ऐसे लोग देखे हैं जो दिन में इतनी सारी ट्रेड करते हैं, फाइनल रिजल्ट जीरो होता है। यहाँ पे भी वही वाला रूल इंप्लीमेंट होता है जो कॉलेजेस में हुआ करता था। कैसे कि एक बुक को मल्टीपल टाइम पढ़ना ज़रूरी हो जाता है, या फिर 10 बुक को अलग-अलग एक-एक बार पढ़ना डिफरेंट हो जाता है। वो आप पे डिपेंड करता है, क्योंकि प्रैक्टिस जब होगी जब आप एक ही indicator के ऊपर लॉन्ग टर्म के लिए काम करना प्रेफर करोगे। आप देख सकते हो पिछले साल से 2021 से अब तक यहाँ पे कोई बाय साइड पर ट्रेड अगर लेगा तो उसको नुकसान ही काउंट होगा। तो आप क्यों वो चीज़ करना चाहते हो? जब आपको पता लग गया देन आप डेफिनेटली उसमें प्रॉफिट अर्न कर सकते हो। सेम जीबीपी की बात की जाए तो यहाँ से डाउन ट्रेंड कंटिन्यू है, ईजिली प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं।
सेम आप नोटिस कर रहे होंगे मैं जीबीपी की जब ट्रेड डालता हूँ तो मैं उसमें शॉर्ट साइड पे काम करना प्रेफर करता हूँ। रीज़न यही है, मुझे पता है कि वहाँ पे डाउन ट्रेंड है और अगर मैं कोई बाय साइड की ट्रेड लेता भी हूँ थोड़ा रिस्क इन्वॉल्वमेंट करके, तो मुझे पता है कि वहाँ पे मैं प्रॉफिट अर्न कर सकता हूँ क्योंकि मेरे अकाउंट में फंड पड़ा है। और जैसा कि मैं बोलता हूँ, अगर आपके अकाउंट में पैसा पड़ा है देन आप करेंसी के अंदर लॉस में निकलने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं, बिकॉज वहाँ पर आपका पैसा आपके लिए बहुत ज़्यादा मदद कर सकता है, जो कि निफ्टी बैंक निफ्टी में नहीं किया जा सकता। निफ्टी बैंक निफ्टी में बहुत बड़े फंड की ज़रूरत पड़ती है अगर वहाँ पे एवरेजिंग की बात की जाए, बट करेंसी मार्केट में इजीली एवरेजिंग की जा सकती है, डिफरेंट डिफरेंट strategies यूज़ की जा सकती हैं। सो आई विश कि ये चीज़ आपको समझ में आएगी कि 200 डेज़ की वैल्यू का फ़ायदा क्या रहता है। ठीक है, आप यहाँ पे एक जगह पे नहीं, आप मल्टीपल जगह पर देख सकते हो। लेट्स सी, यहाँ पे देखो, आप कहेंगे पीछे क्या हुआ है, ये पीछे जो हुआ है इसको बेसिकली कह सकते हो छोटे छोटे स्टॉप लॉस काउंट किए जा सकते हैं, बिकॉज अगर बड़ा प्रॉफिट अर्न करना है तो छोटे छोटे स्टॉप लॉस दिए जा सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है, क्योंकि प्रॉफिट जब मार्केट में होता है तो लॉस भी मार्केट का ही हिस्सा काउंट होता है। आपको उनको भी मैनेज करना आना चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि मुझे लॉस कितना कराना है, समझ रहे हो। सो इस तरीके से प्रॉफिट अर्न किया जा सकता है केवल और केवल एक छोटा सा indicator यूज करते हुए, जिसको कि मैं बोल सकता हूँ कि बेस्ट indicator काउंट होगा। अगर मेरे पास केवल ये एक indicator भी होना तब भी पैसा बनाया जा सकता है यूजिंग डिफरेंट डिफरेंट strategies. बाकी चीज़ें आपकी साइकोलॉजी के ऊपर डिपेंड करता है कि आप सोचते कैसे हो, आप लालची हो या फिर आप चाहते हो कि मैं धीमे धीमे पैसा कमाना चाहता हूँ ताकि मेरे अकाउंट में फंड धीमे धीमे बढ़ता रहे, और फंड बढ़ेगा तो प्रॉफिट भी बढ़ेगा। सिंपल सा, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल काउंट होता है। मैं ऐसे लोगों को जानता हूँ जो एक लाख लेकर आते हैं और बात करते हैं कि मुझे दिन के ट्वेंटी थाउजेंड कमाने हैं। ऐसा नहीं होता मेरे भाई। अगर आप महीने के टेन थाउजेंड कमा रहे हो एक लाख से, देन आप डेफिनेटली बहुत अच्छा रिटर्न निकाल पा रहे हो, समझ रहे हो। अदरवाइज बैंक आपको फोर टू फाइव परसेंट सालाना देता है, ये चीज़ भी ध्यान रखो। अगर आपको किसी और को भी कोई क्वेश्चन है कि भाई मूविंग एवरेज को और कैसे यूज़ किया जा सकता है, देन डेफिनेटली आप नीचे कमेंट कर सकते हो, मैं आपके कमेंट का जवाब ज़रूर दूंगा। ओके दोस्तों।